मुँ बंद रख अपना एक शब्द और नहीं बोलना चले जा यहां से नेकल जा गुस्से में ऐसा कहने वाली मेरी मा है और पास में जो चुपचाप खड़े हैं वो मेरे पापा है और शादी का जोड़ा पहन कर जो खड़ी है वो मेरी मंगेतर है और ये दोनों उसके माबाप हैं आखिर में मैं बाहर आ रहा हूं अक्सर मेरे पापा को गुस्सा आता है लेकिन फिर भी मैं हर हफ्ते एक घर आता रहता हूं लेकिन पहली बार मेरी माँ को गुस्सा आया और उन्होंने मुझे घर से निकाल दिया और ये सब कैसे हुआ जानना है आपको यह मेरे पापा जो मुझे स्कूल ड्रॉब करने के लिए नहीं जा रहे हैं बलकि अपने साथ मुझे स्कूल लेकर जा रहे हैं हमारे मैट्स टीचर सारे स्टूडेंट्स को पनिश्मेंट दे रहे थे सिर्फ मुझे ही उन्होंने क्लासरूम में बेठा कर रखा ये सब क्या है मधुजी इन सब को पनिश्मेंट दे रहे हैं सिर्फ मेरा बेटा क्लास में है दर असल वो आपका बेटा है ना इसलिए मैंने ये क्या सर आप खुद खड़े हो गए कहा था ना मेरा बेटा इसलिए पनिश्मेंट नहीं दी अब उसकी पनिश्मेंट मैं भर रहा हूं इसलिए उस दिन से मेरे पापा और सब लोगों ने मिलकर मेरे साथ 2020 मैच खिलना शुरू कर दिया एक बात इनको समझ में नहीं आती कि वो लोग कितनी भी पर एक जग़ह हमेशा मेरी हार ही मैरे पापा के एक दोस्त हैं जो विशा का पतनम में रहते हैं पापाने उनकी बेटी को हमारे घर में माह की emotional expression से पता चल गया कि अब इस घर में मेरी क्या हालत होने वाली है इनका नाम सदानंद है पापा के दोस्तों में यही एक हैं जो पापा को ओए रे बे करके बुलाते हैं इतने अच्छे फ्रेंड्स हैं वो दो ठीक है लेकिन घर के पास का स्कूल छोड़कर अपनी बेटी का दाकिला हमारे स्कूल में करवाया और बता तेरा बेटा कैसा है पता नहीं यार मेरे बेटी का क्या होने वाला है ये मेरे दादा जी की पांच एकर जमीन है जिस उन्होंने बहुत मेहनत से बनाया वो हमेशा कहते थे कि हर इंसान को खेती बाड़ी जरूर करनी चाहिए अरे भाईया इस बार तो फसल बहुत अच्छी हुई है और एक एक एकड़ में एक लाग के हिसाब से मुनाफा हुआ है ये सुनने के बाद मेरे दिल में मैंने एक बात की गाट बान ली थी कि अगर लाइफ में मैं कुछ करूंगा तो खेती ही करूंगा सुधागर खड़ा हो जा तू बड़े होकर क्या बनेगा दोक्तर बनूंगा टीचर बनूंगी सर पुलिस फेविश्णू खड़े हो जाओ तू बड़े होकर क्या बनेगा मैं खेती बारी करके अच्छा किसान बनोंगा सर यह जवाब सुनकर मेरे पापा एकदम शौक हो गए बेटा मैंने ये क्या सुना कि तू खेती बारी करना चाहता है ऐसा नहीं बोलते अगली बार कोई पूछे ना तो कहना कि मैं अच्छे से पढ़ लिखके अच्छी नौकरी करना चाहता हूँ इसके बाद मैंने अपनी मा को दादा जी की कही हुई बात कहीं कि हम किसी और जगा नौकरी करके अपने ही पैसे से अपना अनाज क्यों खरीदें हमें अपना अनाज खुद ही उगाना चाहिए ये जवाब सुनने के बाद मेरी मा ने मुझे सिर्फ खाना खिलाया ना कोई स एए विश्नु खड़े हो जा सरोजनी देवी की मां का नाम क्या है एक नम्मर का गदा कुछ नहीं आता है मुझ अड़का कर खड़ा हो जाता है बस सुभाश तुभी खड़ा हो जा तुभी इसके साथ रह रहकर एक दम ठीट हो गया है अब बेटा वेदा तुम बताओ उनकी मां का नाम है बारदा सुद्रीदेवी घट जर्ब इन सब के कान के नीचे लगाव तो एक बात आप सब भूक ध्यान दें कि जब मैं थ्र्ट क्लास्में था तब वो फर्स् स्लास में थी अभी मैं फिध्स-क्लास में और वो मज़ा आगया मज़ा आगया ऐसा कहने से अच्छा लगा तो भी उंगली डाल के देख पहुत मज़ा आया अमा चाचा जी और इस तरह में उसके थपड का बदला लेता था और फिर पापा का मुझे मारना मुझे इन सब की आदत में देख अरफ यह आगया एट आगया ऊंड़ा से खाल सब के दो को तो अब तुम लोगाने मरी बागली तोड़दे है कि अग गुल्ग मेरे बोडल और थीठे है कि अ मुझेzent किस चोब वापस किस जाए शार रगह Japanese अझ कहां सब्होंग मेरे इंधकर नजग बुर फिसल लुड्टे जानी ऑनलुड हुआ, तों लोगों मेंसें किसमेरी मोथल तोडिधी? हां? ऐसे सकल बना के तेखे रहेंगे दो मैं डर जोंकोगों क्या? मून तोड़तूँगा? है चुप्पा! अजब तो, आज एचे शोड़ूगे मेरी, हां? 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 छोड़ूंगे नैं? आप दोग्जा तुम लोग मिलिया वे दारू की बोदल तोड़ी है अरे आज गवर्मेंट होली ने है अब मुझे दारू की बोदल कहाँ से मिलेगी तो पता नहीं कहाँ गए तो नहीं हो यहां सब्सक्राइब कुल गई अज़ा जल्दी फास्ट चल राज अज़ा जा जलदी लूगा फेटरबात बांच कर शादी करके फोन करना यहांपर मैं सब समाल लोगा ठीक है चल अब जल्दी जा बाए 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 विश्णु माफ किजी का शेकर जी बलानने की क्या जरूरत हैते िdekहाने तेरे बेटे ने कितनी आसानी से बोल दिया पर तेरी समझ में नहीं आएगा अगर तेरी एक बेटी होती और उसकी शादी में ऐसा होता तो पता चलता पर तुझे वो माउका नहीं मिला तेरी विजक जैसे मेरी बेती की मुलाकाती से हुई उसकी वज़े से दोनों की दोस्ती हुई और आज मेरी बेटी घर छोड़ कर भाग गई एक लड़की जब बाप का खर छोड़ कर आती है तब वो अपने साथ अपने गर अगर तुम लोग मेरे हाथ लग जाते ना तो जिन्दा नहीं बच्चते अब है हाथ लगते तब ना तुम लोग तो ढूंड ही नहीं पाए अभी मौका है तुमारे पास सामने कड़े हैं हम लोग यह गलती मेरे बेटे से हुई और मेरा दोस्त भी मुझे से दोस्ती तोड़ कर चला गया अगर आप लोगों को भी ऐसा ही लगता है तो माफी मांगता हूँ तेरे पिता जी घ्राड है यार गलती तू ने की अपने अपने पर ले ली और पूरे गावा और पहली रभलती की Отक मुझे पैदा करके प्वैसे फिर्फिर करज ऍंषाए और मैंने जू किया वो कोई गलती नहीं है इसलिए माफी तो उन्हें मागना पड़ेगा ना इसके लिए मुझे कोई गिल्टी नहीं है लेकिन यार ऐसे लड़की को बहगाना गलत नहीं है क्या इसमें क्या गलत है वो लड़की उससे प्यार करती है लड़का महिने का 50,000 कमाता है और जिंदगी जी कि मैंने उनकी मदद की उसकी जगा तू होता तो तेरी शादी कभी नहीं करवाता मतलब तू मेरा दोस्त है तो तेरा बाप हो या कोई भी हो यह हमारा Peak House है पापा जब भी मुझे घर से निकालते है मैं यहीं पर आकर रहता हूँ और मेरे पापा के दोस्त भी यहीं आ आ ज अच्छा बता किस से जगड़ा करके आया तो जगड़ा करूं उसके बाद ही यहां सकता हूं क्या और नहीं तो क्यों आएगा यहां और एक वह है जिसे हमने जनम दिया है कभी भी नहीं आती है वह यहां जरासा भी अटाश्मेंट नहीं है हमसे और अगर कभी आ भी गई तो यही रट लगाए रगती है मुझे जाना है जाना है मुझे जाना है बस इतना लट करते हैं तिरे पापा उसे एक बार वहां देखिए सब समझा जाएगा कहां कोफी ना रही हूं यहां कोफी वहां है जाके खुद ले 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 वेका तुम्हें उपमा पसंद ना इसलिए बनाया है थांक यू और मेरे लिए क्या बनाई हो जो बनाया है वह खा ले यह ले बहुत अच्छा बनाया आंटी बेका ज़र ज़र दिखाओ तुम्हारे अंकल के लिए निकल रहे हैं तो वह तुम्हें कॉलेज में छोड़ देंगे ठीक है तुम्हाराम से खाओ वेटा खाने के बाद निकलेंगे मैं वेट करता हूं तब तक आराम से खालो हम यह था फ्लाशबेक इनका लाट देखकर तो अब मुझे जलन हो रही है अब मैं तेरी सिचुएशन समझ सकती हूं भाला वो हमारे घर में क्यूं आएगी यह देख जरूर तेरी मम्मी का फोन होगा पुछेगी की मेरे बेटे को खाना खिलाया या नहीं मैं जाकर अभी बा अब आपा के बेटी की मैंने भगा कर शादी करा दी इसकी बेटी को बगा कर लेजा अच्छा यहां पर बोल दिया लेकिन अगर यह बात पापा के कान तक पहुंची ना कि ऐसा आपने बोला और मैंने सुना है तो हम दोनों को जिन्दा गार देंगे इतना प्यार करते हैं मेरी तो उतर गई मुझे दो पेग और मारने पड़ेंगे तुभी मार मुझे तो चड़ी नहीं दारू बहुत पीली है बाकर खाना खाली जिए आ रहे हम लोग यह हमारा ग्रेट कॉलेज दिखने में ठीक है लेकिन इसका चरित्र बड़ा महान है जिस तरह कॉलेज के बाह कि सामने उन्होंने माफ ही मांगी तेरे तो अंकल है मेरे तो पापा है तू क्यों इतना गुस्ता कर रही है एक लड़की के बाप के साथ तुने जो कुछ भी किया घलत था उसके पापा को कितना दुख हुआ होगा कोई अंदाजा है तुझे तेरी तकलीफ क्या है मेरे पा पापा की तो सब बाप ऐसा ही होते हैं पारवती जी ने शीव जी से प्यार किया था उनके पिता जीबी नहीं माने थे अगर उस दिन पारवती जी अपने पिता की बात मानकर रुख जाती तो आज हमें इतने सुन्दर जोड़ी की पुरानों में तेरा इतना इंट्रेस्ट है बहुत से जवाब दिया या इंट्रेस्ट नहीं है कल रात मुझे नीन नहीं आ रही थी तो महादेव का सीरियल देख लिया उसमें ग्राफिक्स बहुत अच्छे थे पूरा का पूरा एपिशोड इसको चिपका दिया इसको और मेर अगले चार महीनों में तुम्हारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा और दो महीनों के बाद तुम्हें एक एक रिमोट एरिया में जाना होगा जहां गर्ल्स एजुकेशन पर एक प्रजेक्ट तयार करना होगा दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट उसके भी तुम्हें मार्क्स मिलेंगे ओके और सुनो तुम चारो लोग बीना नागा कॉल ले जाना अगर एटेंडेंस कम हुए न तो कर देखाने को भूला तो मुक्यों बना राया है जब भी फाल्चों काम करने जाता हो यहीं करता हूं व्युक्त कर अई इसे लेकर चलो यहां से अजाए पता नहीं से अचानक क्या हो गया जल्दी से अचानक से गिर पड़ा पता नहीं क्या हुआ अचानक बढ़ा जाते हैं अचानक पैसे मैं देता हुँ ना जितना द्यान रखना जैसे कुछ वोना नहीं चाहिए तो मेरा नाम बदा और इसे वह तो फुलिस लोगों मुझे चला लेंगे चला चला जल्दी करो हाँ हाँ जल्दी लिखेजा अब देत में क्या कराया नाम हलो गाड़ी बढ़ा आज़ा चला चला अरे गाड़ी करले जाएँ करने लगे कितने कमर्शियल हो गया यह तो मेरा ओप्रेशन कर रहे तो बोलना चाहिए था क्टिंग कर रहा था कहीं गुस्ते में ऑप्रेशन कर देता हो चला चला निकलते हैं सब्सक्राइब आपका दसेतार का बिल बना है अच्छा बिल इसकी तो इसकी बहुत है यहां से आपने अच्छा बेटा मैं को छोड़ कर आता हूं मा अरे बेटा कहां चला गया था अच्छा यह ले केक खाले अच्छ तो कम से कम जल्दी आ जाता केक लाने के लिए तेरे पापा को जाना पड़ा जल्दी आने बोला तो मुझे लगा तेरा मुझे पर प्यार आया होगा केक के लिए बुला रहे थी अच्छ एक बात बता मा मेरा बद्र कर रहा है बजपन से बहुत जेल चुका हूं लेकिन आब और नहीं मुझे दादाजी की जमीन में मेरा हिस्सा कर दो मैं अब एक मिनट भी नहीं क्या हुआ बेटी कि मैं इसी घर में रहूंगी आप ने कहा इसलिए मैं यहां रह रही हूं मुझे और कुछ नहीं चाहिए मैं अपने घर चली जाती हूं जब देखो तब मुझे ताने मरता है मैं यहां नहीं रह सकती किसी ने कुछ कहा बेटा हमेशा कहता है कि मुझे महरान अगर उसे मरदानगी दिखानी है तो तुझ पर नहीं बलकि पढ़ाई पर दिखाए अब आने वाले टेस्ट में अगर एक विमार्ग तुमसे किसी सब्जक्ट में ज्यादा लाकर दिखाए तो वो यहां महराजा की तरह रह सकता है नहीं तो उसकी माँ जो कॉफी लागर दे उसके शादी करके जाने तक सारे काम तुझे ही करने पड़ेंगे अरे तेरे पापा को तेरे उपर कितना विश्वास है बहुत अच्छा ओफर दिया है तुझे वह एक्जाम में पेज के बाद पेज लिखती रहती है और तु देखता रहता है क्योंकि तरह पढ़ाई से को कम लोग को साथ ने जिना तो कोई बात नहीं मैं अकेला देख लूगा अरे अभी सोचने का टाइम नहीं है दो दिन के बाद एक्जाम है एक काम करते हैं क्वेश्चन पेपर को चुरा क्या हुआ क्या हुआ मेरे बाई जब भी कुछ सीकरेट प्लैन बनाना हो तो ऐसे ही बात करने चाहिए क्रिकेट देखता है न तू क्रिकेटर्स गेम प्लैन करते हैं तो एसे ही बात करते हैं तो यही है मारा प्लैन मगर वो question paper क्यों चुराएगा क्योंकि वो हमारे staff room में ही रहता है उसे हमारे दूसरे lecturer ने तैयार किया है सारे questions समय पता चल जाएं तो हम उसके answers लिख पाएं उसके माद चिंता की कोई बात नहीं एक subject क्या सारे subjects में इसके marks अच्छे आएंगे इसकी problem दूर हो जाएगी यह challenge जाएगा कुछ भी करके मुझे इसमें से निकाला इसलिए तो हम समझूके थे अब सब लोग सीधे हो सकते हैं इस काम के लिए all the best यह क्या यार चूरी करना इतना आसान होगा यह कभी नहीं सोचा था यह तो question paper लिखने से भी आसान है थैंक्स भाई चलो party करते हैं पार्टी की क्या बात करता है अभी हम चाय भी नहीं पिएंगे कल तेरे जंग जीतने के बाद एक बड़ी सी पार्टी करेंगे celebration ओके हम उतना ही लिखेंगे कि पास हो जाएं तू सारे लिखना देखते हैं कैसे नहीं जीतता है ओके यार देख हमारे तरफ क्यों हो रहा है सुनो तुने हमारे विष्णु को चलेंज किया है ना अब तो तू गई काम से अब जाकर पता चलेगा कि कौन किसको मात देता है उधर देखो उसे देख रही हो ना तुझे हराने के लिए दिन राद कड़ी मेहनत करके सैनिकों की तरह पढाई कर रहा है वो पंदरा सालों से वो जो घुलामी की जिल्दी की जीर है उससे आसा दे दिलाने के लिए आज हम सब एक हो गए हैं कल से युद्ध प्रारंब होगा आफ्टर दिस एक्जाम विष्णु इस कॉलेज का हीरो होगा तुपारे चैलिंज का मुंत और जवाब देगा गेट एड़ी तु फेस हीम यू एड़ी अंकल क्यों मैने जनगर्मन गाया क्या जो इतनी सालेंट खड़ी हो डरो हालो क्या हुआ इतनी रात को कॉल किया तुन्हें क्या करूं मैं ठीक है ठीक है कर दूंगी क्या हुआ है ये क्या है सर्क्रेशन पेपर बाद में पहले आंसर शीट भीए वह क्या है कि मेने से पढ़ाया ना इसी रहे डरा हुआ हूँ थोड़ा नेक्स्ट क्येशन तो वही अना ठीक है सहर ये लीजेए ए चला दोश्ता रहे आंसर नहीं लिखेगा तो मर जाएगा क्या याइस का एक्जाम नहीं है चश्मेश की लिखाव देखना मार्क्स देखकर प्रिंस्पल सब्मे में चला जाएगा और तु इस कॉलेज का हीरो बन जाएगा थैंक्स मेरे दोस्त तुने मेरे लिए कितना रिस्क लिया है कोई सुन लेगा सरा तीरे बोल आज रात को मिलेंगे तब डिटेल में बात करेंगे चीर्स जाएगे चलो जाएगे चलो जब यह सब क्या है सर करेक्ट आंसर लिखने के बाद भी हमें जिरो मक्स क्यों मिले क्यों बच्चों कैसे पढ़के पहुचे तुम लोग डिग्री तक अरे आप तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे आप किसी चोर से बात कर रहे हों हमने ऐसा क्या किया अरे तुम लोगोंने तो खुद ही मान लिए कि तुम लोग चोर्यों की तुम आनसर लिखे कम से कम चेक तो करना चाहिए था कितने नासमज और बेवकूफ हो गढ़े कहेंगे यह सब होने के बाद भी तुम लोगों को क्यों छोड़ रहा हो पता है अगर बाहर जाओगे ना तो तुम लोग सोसाइटी को खराब करोगे आई बात समझ में निकलो गद है कहीं के पता नहीं क्यों ऐसा लगता है यह प्लान तू नहीं बनाया होगे कॉल करके अपने पेरेंट्स को बुला तो प्लीज आसा मत कीजिएगा उनको पता चल गया तो वो मुझे चांसे मार देंगा प्लीज निकल यहां से इनको पता कैसे चला यहीं पता नहीं कुछ तो गरबड क्या रहे तू तो कह रहा था कि तेरा दूस्त कॉलेज का हीरो बन जाएगा यह अचानत बोल्डी के बंद हो गई तुम लोगों की अरे यह लोग तो बिचा रहे हैं वर्शन पेपर चुडाया था यह प्रिंसिपल को पता चल गया होगा पता तो चलेगा ही ना इसने कुछ एक्स्ट्रा करने के चक्कर में जरूर कुछ बेवकूपी नहीं होगी वैसे तुम्हाना प्लान काफी अच्छा था लेकिन हमारा उससे भी अच्छा था हेलो सुर्फा कौन बात कर रहे है मैं रूपा भू रही है यह क्या तुमने इससे प्में प्सुन क्योंिया च्छा क्या है आज कॉलेज-में तुम्हारा हीरोइज ने लेकिन में आज कॉलेज में किसी मारा तो नहीं अरे वो जिस तरह तुमने मेरी साहल को बार्सिऀन दी मुझे बहुत अच्छा लगा तब उसकी शकल ना देखने लायक थी लेकिन तू तो उसकी फ्रेंड है ना उसे वार्णिंग देने पर तू क्यों पुश हो रही है तू भी उसे पसंद नहीं करती है क्या पर क्या करूं वो ना हमेशा मुझसे चिप की रहती है पता है वो मेरे अच्छा एक बात बताओ यह अचानक तुमने उसे वार्निंग क्यों दे दी हम बचपन सिब मुझे और विश्णू को बहुत टॉचर किया है उसने कल हमारा सारा इसाब चुकता हो जाएगा वो कैसे वेदा तो विश्णू से ज्यादा पढ़ाई करती है ना है पढ़ने द अच्छे सुनो आज़कर चल्दे आज़ना पोदों को पानी भी रालना है क्या हुआ तुझे क्या लगत है मैं तब से प्यार करती हूँ शकल देखे अपनी चल्ण। उसने मुझे बेवकूफ बनाया है अब तो उसे हर हाल में जेल नहीं पड़ेगा हमें कुछ भी करके उसे सबक सिखाना चाहिए मुझे बस एक मौका दे देख उसे कैसे डर का एहसास कराता हूँ तू इस बाए सिरिसली करना चाहता है ना अरे तेरी कसम यार मेरी कसम मत्का ऐसी बात है तो फिर अभी मेरे घर चल अपने घर ले जाने के बजाए थोड़ा सा जहर लाके दे दे मुझे तेरे राक्षस बाप से तो कम कड़वा होगा अरे जब पापा घर में होते हैं तो मैं घर जाता ही नहीं पापा बाहर है सुबह घर आएंगे अरे तो इतना दु फाइब डेवल फोर नाइन यह प्रिंसपल की कार लग नहीं रही है प्रिंसपल की यह प्रिंसपल तो इस एरी में रहता नहीं है फिर कार यहां क्यों पार कर रखी है कुछ तो गरबढ़ है यह मैं पता लगाऊंगा तुम लोग ज़रा यहीं रुको तो यह सेटिंग चल अच्छा है तेरी तो हमारे देखने से क्या होगा मोबाइल में शूटकर क्यों से दिखाएंगे तो मन्चा माल बिलेगा तो बड़ी है निकाल चल दी क्या करेंगे यार कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा क्या करें क्या क्या करें कुछ भी समझ भी नहीं आ रहा यार थोड़ी तो रेस्पेक्ट देनी चाहिए सीनियर्स को देखकर चल है क्या और एक तो अपने आपको बहुत शानी समाजती है क्या है सब कुछ है तरह पास पड़ाई खुक्सूरती टैलेंट सब कुछ है तरह पास बहुत की बत्ती बुजी हुई है आज वही बत्ती जलाने आया हुआ हुआ है कि इतनी देर से चिल्ला रोट शतर बनाके देख रहे हैं तुझे चाहिए नहीं बल्टिस चंडे से माट रटा तो मुझे माट डालेंगे यह हमारे सर पर तांडो करती तेरे बाप की बज़ा से और तुछ चुप तब देखता रहता है बस तेरा बाप हर समय हमें डराता र प्लीज यार शांत हो जाब तेरी माह तो क्या है यार इतनी सीरी साथी है वो अगर उनसे दूद्ध बांगते हो सचारी खीर बढ़ा के खिलाती हैं लोगों को तेरे पाप ने तेरी बाप और काम वाली और तुझे नौकर बनाकर बख्का हुआ है ठोड़ो मैं जोनों को छ कैसा राज सफर्मा गुड मॉर्निंग अंकल क्या हुआ सुभा सुभा यहां गए नहीं अंकल रात को यहीं सो गया था मैं चली आंटी मैं निकलता हूं क्यों बेटा बिना खाए पिये जा रहा है मैं डोसा बना देती हूं तो खा के जा ठीक है आजब खा के जाना आज पांगया मेंट के सामने लोगो ने धना दिया हुआ है जिसकी बजा से ट्राफिक जाब हो गया है और लोगों को आने जाने में बहुत तकलीफ हो रही है कर दो थे मुझे माय डालेंगे यह हमारे सांप टांप अ नारे चुप जबीर के वाक कि लिवाया कीना नह थेर आप कि नहीं हुन अंकल ऐसी बात नहीं है दरसल हुआ यह था कि अप ऐसी बात नहीं है आइंदा घर के आत पार दिखाना तो हात पैर तोड़ दूँगा बार बार क्यों आऊंगा आपका घर कोई मंदिर तोड़े है पता है ना अब तुम्हें क्या करना है नाम क्या है तेरा तुम्हें क्या करना है अरे रोज तुझे इदर उदर बटकते देखता हूं किसके घर पर आईये तु मैं अपने अंकल के आई हूं अंकल के यहां जादा दिन तक नहीं रहते बेटा वापस अपने घर जाओ तुम्हें अपना काम करो नो टंकी करते हैं अंकल के घर पर आए गोंद लेकर चिपा की जाते हैं अंकल के घर पर मुझे सब्सक्राइब इसको मैं अपनी बीवी को मार रहा हूं तू को ने पुछने माला नहीं तो बीवी यह शक्त बोलने कभी हख नहीं है तुझे दो दो बच्चे होने के बावजूद भी अपनी बीवी को मार रहा है इंसान तो क्या तू तो जानवर के लाने के लाइक भी नहीं है तेरे बच्चे तुझे देख कर डर रहे हैं कितने सहमेवे हैं तुझे कुछ ख्याल भी है उनका एक बात याद रखना पीएगा तो घर जड़ेगा वहीं प्यार करेगा तो घर बसेगा शेकर भाई के बेटे ने क्या अच्छी बात कहीं ना है इससे समझाने का सही तरीका अपना है उसने अरे चंदू कॉलेज नहीं आया उसने ट्रैफिक हवलदार को दस रुपे की रिश्वत दी थी वो उसे पकड़कर कोट म भाई तेरे साथ पिक्चर देखेंगे तो हमारी रक्षा कौन करेगा तो एक काम कर अकेला जाकर देख ले हमें यहीं रहने दे प्लीज इस मामले में तेरा और मेरा कोई साथ नहीं चल जा अरे प्लीज यार चलो ना तुम लोग के बिना कभी पिक्चर देखा हो क्या मैं तुझे जाना है तो जा चल निकल हम नहीं जाएंगे अरे तुम लोग तो चलो यार में जाएंगे मेरी बात ध्यान से सुन ले कल मैं मौर्निंग शो देखने जा रहा हूं जाना कपड़े फार देते हैं यार किसी और थीटर में चलेंगे तुम लोगों को प्रिंस्पल साभ बुला रहा है चलो वेट करने के लिए बोलो खाली तु बैठा है वहां चल जा अब ऐसे क्या पूर्णिय आया है चल जाना अच्छा बाद में बताता हूं एक बोलता है चल दूसरा आ जाता है बुलाने है सिग्रेट देख हां लेना भाई क्यों रहे पैरेंट्स को तो लेके आया नहीं और बुलाने पर नाटक कर रहा है और अब आया है तो मेरे सामने अकड़ के गोंग रहा है लगता है बहुत चैरबी चड़ गई है क्यों रहे कुछ बोलता है क्या करो सर इस चपल की वजह से जब से पहनी है मेरे पाउं ही नह कमफर्ट है यह सर चाहिए तो आप भी ले सकते हैं सर आप भी साइस की है यह तो मेरी चपल है स्वर्णा कॉल नहीं पता है ना वहीं से रात को दस मजे खरीदें अच्छा डिस्काउंट मिला है तू जा घर पर जाओं किया सर अरे ठीक है सर शॉप के बारे में तो अच्छ लेकिन शॉप के बारे में किसी को मत बतार है प्लीज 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 अगली पर जाईएगा तो चपल को शॉप के अंदर रख लीजेगा कार भी आवार्ट कीजिए तो अच्छा है वाकिंग इस बेटर बिफोर गोइंग टो शॉप नमस्ते सर यह भगवान यह का फस गय हुआ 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 है कि मुझे यहां के लेकर आया हो प्लीज यार एक बर मेरी हेल्प कर दे मैं वहां जाओंगा तो मुझे टिकट नहीं मिलेगी यह 100 रुपर और मेरे लिए टिकट लेया प्लीज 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 तु जो बोलेगी मैं वह करूंगा प्लीज प्लीज ठीक है लादे थैंक यू यह हीरो मेरा भी फेवरिट है यह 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 फर्स शो नहीं देखूंगा तो मेरा दिमाग खराब हो जाएगा यह फ्लीज रे अरे क्या लड़की है कि अध्लीज प्लीज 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 क्वार थूपए ठेकड़ ठेसे लेसे हैं क्वारामा बंधर श्रफा हैं क्वाराम पूपए बंधर पश्वर्फान क्वारामा थेसे ले खमें तो पवन कल्यान का इतना बड़ा फैन है मैं भी तेरे पास बड़ीती पर तुने मेरी तरफ बिल्कुल ध्यान ही नहीं दिया वैसे पिक्चर भी कोई खास नहीं थी पिक्चर अच्छी हो या ना हो यह नहीं पता फर्स शो थीटर में देखा दिल को कुशी मिली और इंजॉय किया फिल्मों में वही मेरा हीरो है तो फिर तुम्हारे बिता जी असल जिन्दगी में वो मेरे हीरो है कभी सारी तो नहीं होने दियो यह दो घंटे के फिल्म थी बताना पड़ता है यह जिन्दगी सौ साल किये पता लगाना पड़ता है और मैं कितनी पसंद हो आज तुझ अब उसको पूछ या काम भी करूं क्या दिन अलव उसकी दिल में क्या है वो भी मैं ही पता लगा कई का रूपभी क्या है मुझे कुछ नहीं पता उसी से पुछह हो आम से तो पूझकरी गलती शबुल ल отв आज पीने का कोई प्रोग्राम बनाएं क्या बनाओ ना बाबा बहुत दिन हो गया चलो ना प्रेंट नमस्कार मालिक नमस्ते और बता रमया कैसे हो मैं अच्छा हूं मालिक और कामधाम सब ठीक चल रहा है तो आगे चल बेटा मैं बाद में आता हूं तेरा बेटा क्या कर रह अबने फार्म का एडवांस पैसा नहीं भेजा अरे आपके बेटे ने आपको कुछ नहीं बोला उसने अरे आपका बेटा आकर बोला कि इस बार हम फार्म नहीं देंगे दो महीने बाद मेरी डिग्री कंप्रीट हो जाएगी उसके बाद खेती वाडी मैं देखूंगा क्या बात है भाई साहब आपने ऐसे अचानक बुला लिया हम लोगों को अरे कुछ नहीं दो महीने में वेटी की डिग्री कंप्लीट हो जाएगी तो इसके रिष्टे की बात करने के लिए तुम लोगों ने कोई रिष्टा देख रखा है क्या अगर देखा है तो मुझे ब साथ में बड़े हुए हैं तो विष्णू से अच्छा साथी कौन हो सकता है बहाद रिष्टा डोने की क्या ज़रूरत है तुम लोगों ने कोई रिष्टा देखा है कि नहीं यह बात मैंने इसलिए पूछा ताकि मैं उस लड़की के खांदान और उसके बारे में जान सकू मुझे सला देने के लिए तुम लोगों को यहां नहीं बुलाया मैंने मतलब इससे अच्छा रिष्टा और कोई हो सकता है क्या आमन मुझे तु नहीं लगता कि इसमें कोई कमी है अरे ज्यादा ने एक आध ही बता दो शेखर साब का बेटा है क्याला कर मेरा नाम बदनाम कर रहा है लड़कियां भगा कर दोस्तों से शादी करवाने की आदत तो है अब अगर कोई ऐसी बदकिस्मत लड़की मिल जाए जो इसके साथ भाग कर शादी करेगी तभी इसकी शादी होगी देख लो तुम्हारे माबाप किस से तुम्हारी शादी की बात करवा रहे हैं देखो बेहन जब इतनी छोटी ची थी तब इसे गोद में उठा कर लाया था इसे उठाने के साथ साथ इसके जिम्यदारी भी उठा रहा हूँ इसकी शादी तु मैं ही करूँगा तुम लोग बस शादी में आकर कन्यादान कर देना और आशिरवाद देना बस क्या बूरती हो बेटा जैसा आप ठीक समझे आंकल सुन बेटा तुरी पापा ने कल रात को जो भी कहा उससे में कहा अगर तू कहे तो मैं इसकी शादी तुझसे करवाओंगी सर्फ बोल की तुझे इससे शादी करनी है मेरी बेटी है न अगर ना कहेगी तब भी इसकी शादी तुझसे करवादूंगी मैं रहने दो आउंटी पापा ने जो कहा वो ठीक है ये कहा मुझे पसंद है ये कब घर चोड़कर जाएगी यही इंतजार कर रहा हूं मैं अब तक इसे छेला वही बहुत है अब इससे शादी करके जिंदगी पर इसकी गुलामी करो यही चाहती हो आप अगर अगर ऐसा है तो ठीक है सिंदगी भर मैं तुझे बात नहीं करूंगी हाँ हां लेकिन फिर भी मैं आप घर पर आ तो सकता हूं अगर इससे शादी कर ली तो मैं अपने घर पर भी नहीं रह पाऊंगा सुनिए क्या क्या रहा है। मेरा विश्णू मेरा दामात कहले कर सिर्फर बैठा लिया था न, अब देखो बीच रासे में हमारी बेज़ती कर रहा है। अब क्या बागी रह गया है, बस आ गई यह चलिए, उठीए। बाई मां, पहुंच कर पॉन करती हूं। देख बेटा अपनी आउटी को खुश करने के लिए तू कोई फैसला मत करना हूँ जिससे तुझे खुशी मिले वही करना है यह राख में नहीं मेरे पास है यह राख में नहीं बाई पापा बाई बेटा चलो करता है इतनी क्यों पे रहा है लाइफ में फर्स टाइम पीने के लिए दिल कर रहा है क्या हो अरे आज मेरे पापा ने मुझे बहुत ही जलील किया है अब इसमें नहीं कौन सी बात है वही बोले जो मेरे बारे में सोचते हैं यह सब सुनने की मेरी यादत सी हो गई है लेकिन मैं वही सबस्क्राइब दुनिया में सबस्दाबने बाप को समझ सकता है फिर जाहे वह अच्छा हो या बुरा हो बेटा ही उसके सबसे करीब होता है सच कहूं तो हमें अपने बाप के बारे में बात ही नहीं करनी चाहिए उनकी उम्र ढ़ल रही है और अपनी चड़ रही है उन्हे वह क्या है ना मा ने घर पे मच्छी बनाई है तू आ रहा है क्या खाने जल्दी बता ओ तेरे घर पे अरे मेरे पापा शहर गए हुए है क्या बात है फिर तो पक्का विश्णू तेरे पापा हा मा आदत पड़ गई है मैं खुश हूं आप चिंता मत करो और जब तक वो यहां है मुझे उसे जहलना ही पड़ेगा और बार-बार उसका टॉपिक लेकर मेरे पास मताओ किसका टॉपिक बेटा पीकर आया है क्या आंटी इतने सालों में पहली बार सही पकड़ा है हमेशा तुझे पहले देती हूं ना इससे पहले पर उस दिया तो क्या हो गया पगली है मा सुनाई भी नहीं देता है ठीक से बेटा ये ले ये बिना काटे वाला टुक्रा बहुत मुझे पता है मुझे पता है बात क्या है और वेदा है एक हफुते के के मैं पर जा रही है तो पता है वह क्या है ना की अगले हफ्ठे के यह नहीं प कि लेकिन तुमने कुछ नहीं कहा मन पसंद मच्छी खिला रही हो इसलिए मनमानी करवा रही हो चीची अब इस घर में एक पल भी ले रहना मुझे विश्णू आंटी जी हां इस बार में किसी के समने गिरगराने की कोई ज़रत नहीं है यह मेरा पॉस्टल मैटर है मैं खुद ही इसका जिकर किसी से मत कीजिएगा ठीक है अरे अरे सुभाश यह इतना बहरत कर चली गई यह खाना छोड़ कर चला गया मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा मैंने कुछ गलत बात कही क्या मैरी किसमत आपको समझाओंगा तो वेरी जिन्दगी कम पढ़ जाएगी यह मचली पचा के रखना कल आके खा लोगा है कि नमस्ते हम दो दिन यहां रहे हैं ठीक है आईए इधार यह कौन है रहे यह कॉलेज की लड़किया है भाई हमारे गाओं की लड़कियों को पढ़ाने के लिए जागरूप करने आईए आपके घर में किदने लोग रहते हैं मैं मेरे पद्धी और मेरा बेटा और वो अंदर जो है वो कान है क्या बात है आँटी क्या हुआ आप रोग क्यों रही है कौन है वो लड़की क्या बताऊं बेटी वो मेरी ही बेटी है जान है लेकिन लाश की तरह जी रही है और क्यूं आँटी वो घर के अंदर ही नहीं रहती है उसका भी छटा महीना चल रहा है इसलिए वो अंदर ही रहती है तो इस बात पर आप वो क्यों रही है उसका अदिन होती तो पती होता ना ऐसे अंधेरे में बोज काटते हुए जिन्दगी जी रही है दुनिया से बच्चते बचाते इसका मतलब आप नहीं जानती कि उस बच्चे का आप कौन है आधी वह कौन है ये तो हमें पता है लेकिन हम इसके लिए कुछ नहीं कर सकते बेटा और उसके खिलाफ बोलेंगे तामें माह डालेगा गाहँ जिसने यह सब किया है वो आराम से बाहर गुंग रहा है और आप यहां बैठे आसु बहार रही है ऐसे लोगों को तो मूत और जवाब देना चाहिए ताकि वो और किसी के साथ असा ना करें अरे चल निकल यहां से इनसाफ मांगो विरूत करो यह बोलकर मेरे घर की इज़त मिट्टी में मिलाएगी यहां से बीवी के आंसू और बेटी के भवशी के बारे में ना सोचकर शराब पीकर गटर में गिरना यही हिज़त है तुम्हें एक नसियत देना चाहूंगी शराब तो घर को उजारती है और शराबी पूरे गाओं को जी एक बात याद अखना पीएगा तो घर उजड़ेगा वहीं प्यार करेगा तो घर बसेगा इस काउं की सिचुएशन तो बहुत ज्यादा खराब है हाँ यार मुझे तो बहुत डल लग रहा है तुने देखा न वह अब कैसे गूर रहा था वह तो गाओं का दबंग है उसका कोई विरूद नहीं कर सकता पता है अरे कोई कितना भी दबंग हो स्कूल के में शराब के दुकान कैसे खोल सकते हैं यहां से निकलना ही हम सब के लिए अच्छा होगा कि अज़ेगा कि अज़ेगा भाई एक पक्की खबर है उस लड़की को गाओं के बारे में सब कुछ पता चल गया है उसका कुछ करना पड़ेगा भाई सपना है सच होदा तो अच्छा होता लोग बहुत अच्छे हैं है लड़कियों तुम्हें घर में बैटकर खाना मनाना चाहिए यहां कर हमारा सिर्दद क्यों बढ़ा रही हो त्यार से कह रहा हूं हमारा गाओं छोड़कर चली जाओ यहां रहोगी न तो तुम पर खत्रा हो जाएगा मैं यहां बात कर रहा हूं तुम उधर क्या देख रही हो मेरा शक सही है वह कुछ ने कुछ प्रॉब्लम क्रेट कर रहा है लेकिन तू क्या करेगा मारने का दिल कर रहा है विश्णू वो लोग दबंग है हम उनसे कैसे निप्टेंगे कितनी बर्ट बोला तुझे देख मैं तुझे आखरी बार तम जा रहा हूं अरे मारना नहीं से तक प्लाट देना चाहिए पहले गलती किया यह तो बता देखो ना भाई प्रोजेक्ट कम्लिट किये बिना घर जाने की बात कर रहा है उसका प्रोजेक्ट उसकी मर्जी अरे दोस गलत रास्ते पर जा रहा तो उसे समझा कर मार कर सही रास्ते पर लाना चाहिए इतना मारने की क्या जरूरत है यह समझाने का भी वक्त नहीं पहले जरा इससे ठीक करता हूं चल अभी और पिटाई बाकी है ते लड़कियों आखरी बार समझा रहा हूं चुप चा क्या बात है अटी किया बता हूं बेटा तुम्हारे कहने पर मेरे पती ने गाउवालों से मदद मांगी तो सब गाउँ छोड़ने केले कह रहे हूं हमें कैसे इनसान हा तुब लोग उसका सामना करने की बजाये तुमीने गाउँ छोड़ने के लिए कह रहे हो गारे यह है बल्कि पूरे गाउं के साथ हुआ है अगर उसे आप लोगों ऐसे ही छोड़ दिया ना तो आज जो इसके साथ हुआ है कल आपकी वेटियों के साथ होगा बाहर अकल रोश्णी में जीना है या फिर अंधेरे में मरना है या आपको डिसाइड करना है अगर आज आप लोग हिमाद दिखाएंगे तो खल इसकी सिंदगी बन जाएगी अब फैसला आपका है हम जान पर खेल कर वी इन्साफ लेंगे चलो चलो और चलो कर रहेगा जल पहना पहना जली कर पहना जली पहना जली पहना जली पहना हमारी बात मानकर गाउबालों ने उन दोनों की शादी करवा दी मैं बहुत खुश हूँ हमारा दिल जो कहता है अगर हम वो करें तो उस बात की खुशी ही कुछ और होती है बेटा बेटा अरे वो शादी की बात तो स्वेंग पर डेड़ी को पता चली तो फिर वो गाउवालों को मार ने आया था लेकिन गाउवालों ने जंग कर उसकी पिताई की और वो गाउव छोड़ कर भाग गया आप लोग ना यहां जड़ा हुश्यारी से रहना हम विष्णू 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 क्यों आई सुभा न चाँ सुभा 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 पले उसे उठा वेया तेज बुखार है अच्छा इसलिए आई विष्णू क्या है पिछले एक घंटे से इसका बुखार बढ़ता ही जा रहा है पास में अगर कोई हॉस्पिटल हो तो इसे ले जाओ सुनिये सुनिये महिन जी आसफास में कोई डॉक्टर है यहां तो कोई महिन है पास वाले गाव में एक है डॉक्टर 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 साब डॉक्टर साब क्या चाहिए तुझे आधी रात को डिस्टर्ब क्यों कर रहा है क्या यह किसी मंदरी का दर्वाजा है क्या जो खरकड़ा रहा है सर आपको तुरंद मेरे साथ पास के गाव में चलना पड़ेगा उसका फीवर बढ़ते ही जा रहा है देखो अगर हार अटेक भी आ जाए न जर्बिन स्वामी आरेंपी तेरे जैसे बहुत देखें है मैंने चल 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 निकल अब क्या है अरे भाई ज़र धीरे चला ना पहले ही बीपी का पेशेंट हूँ कि अरे अरे कप्से तुमके बुखार है कैसा लगा है सब कुछ चीक तो है ना इसको बुखार है इसको देखो तभी तो मैं सोच रहते हैं अट्टी-कटी मोटी ताजी को क्या हो गया है ज़र अपना हाथ दो तो एक सुबह एक शाम को देना इसे और हाँ खुद पेप्रामेंट समझ के मत खा जाना यह अलग तरह कर टैबलेट है चलो अब मैं निकलता हूं सर एक बात पुछो यह बुखार आया कैसा अरे कुछ खास नहीं बिले जाना मच्छर पानी इसलिए आ गया होगा तुम लोग तो भी नए आयो ना आदत नहीं है इसलिए फिर से तो नहीं आएगा ना हो सकता है फिर से आजाए मुझे क्या पता मैं कोई एंबीबीज डॉक्टर तो हूं नहीं मैं सिर्फ आर्मिन स्वामी हूं अभी मुझे घर चोड़ो ठीक है कल सुबह छोड़ देता हूं आपको अरे सुबह क्यों चोड़ेगा अच्छा का सा लड़की तुम्हारी लगती क्या है फ्रेंड है नहीं लवर है नहीं हो फ्रेंड नहीं है लवर नहीं तो फिर क्या है उन दोनों से भी ज्यादा दोनों से भी ज्यादा क्या जिम्मेदारी लगता है तुझे समझने की कोशिश करूंगा तो अर्विन स्वामी ऐसे मर जाए बड़ा है अजीव आदमी है बड़ा है अजीव आदमी है बड़ा है विष्णू मैं दो दिन तुम्हें नहीं दीखी तो तुम यहां आगए तो इतना डर गया दूं क्या मैं तुम्हें इपनी पसंद हो पसंद नहीं तुम जम्यदारी हो और इससे जाधा पापा डाटेंगे यह डर है अगर यह बात पापा को पता चलेगी तो वो सोचेंगे तुम्हें बुखार मेरी वज़े से आया है वो बात नहीं है विश्णू रन्यदे पढ़ाएं भी मुझे पसंद नहीं पापा की वज़े से पढ़ रहा हूं कुछ काम हमें अपने लिए करना चाहिए कुछ काम हमें जन्म दिया उनके लिए करना चाहिए जाओ तुम्हारे फेंस रिडियो हो रहे हैं तुम्हें रिडियो हो जाओ ए रूपा रात को तुम आई थी तो मैंने गलत समझा था इसलिए मुँ बंद रखो और खा अब लगता है कोई चांस नहीं मिलने वाला है वह आई नहीं अभी उसका बुखार अभी भी कम नहीं हुआ वैन में ही बैठी है वह कि अमूँ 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 शुबह से कुछ खाया नहीं ना लो यह टैबलेट खा लो बुखार कम भुजाएदा नहीं अहां खूले में सब कुछ करने का मज़ा ही अलग होता है यह बंके खुटी आपर क्या कर रहा है हलो मैं यह सर्दार के ड़ब हुँ आजा तुम लो कि क्या है है विश्णु कल जिस वेंकट को मारने काटने के बाद कर रहा था ना वह यहां पर अकेला बैठा हुआ है तो जल्दी से आजा उसे सबक सिखाते हैं काट डालेंगे उसको अच्छा तुम रुख मैं अभी आता हूं हुआ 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 क्धा ॐऑ tail कि वह शाज़ा यह चुन है कि अमग्द उसे मारा दो ठीक लेकर तकले पर क्यों पुछा यह उसकी कोपड़ी मस्ती इसलिए आजसे जो फ्लाइचुटे की ज़िए दो बेटा नाम क्या तुम्हारा बहुत किस्मत वाली ओ बेटी जो तुम इनकी छत्रशाय में पली बड़ी हो तुम्हारा बहुत ध्यान रखते हैं तुम्हारी शादी के लिए इतना अच्छा रिष्टाया है तो भी कितनी शर्ते रख रहे हैं लड़का ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए बोल रहे हैं हमारी तो सासे अठक गई है उनके रिष्टा होना भी राज योग की बात है क्या केते हो उनको भी आश्चार ये हो रहा है कि शेकर जी के आश्ते रिष्टा आया है यही खासियत है इनकी ये देखो लड़की की फोटो, तुम्हे पसंद है तो अगले हपते रिष्टा पक्का कर देंगे अरे तुम्हे पसंद है की नहीं, ये भी तो जानना है अरे अब इसमें लड़की क्या बोलेगी, अपने अंकल की इतनी इज़त जो करती है अंकल ने जो बोल दिया उसमें हां कर दी, ऐसे बच्चे आजकल कहां मिलते हैं अरे आजकल की लड़किया तो शादी करके आती हैं और बाप से आशिरवाद ले लेती हैं माबाप की बातों की परवा कहां करती हैं, इसको शेखर जी ने पाला पोसा है, उनके संस्कार का असर तो पड़ेगा ही अच्छा, अब हम चलते हैं शेखर जी, नमस्ते नमस्ते भाई साब, आपके बेटे के लिए भी रिष्टा देखूं क्या आपने चाहिए क्या हो गया इनको, क्यों हो बेटा, मैंने तेरे रिष्टे की बात की तो तेरे पापा नाराज हो गए अरे आपको किसने गहां पूछने के लिए, मेरे बारे में बात करेंगे तो ऐसे ही जवाब मिलेंगे, आप समझ में आ गया, चलिए निकलिए यह बात बेटे एक जैसे ही जवाब दे रहा है, इनका कुछ नहीं हो सकता, चलो चलो विष्णू विष्णू क्या है बस कॉलेच लाना और वापस ले जाना बस इतना है, कभी तो कलिती से में जो कॉफी के लिए पूछ लिया करो कितनी ठंड है ना, रात को भी सर्दी कितनी ज्यादा थी ना, कितने भी कंबल ओड़लो सर्दी जाती ही नहीं है, टी-शिट भी पहनी है, स्वेटर भी पहना है फिर भी ठंड लग रही है, क्या करूँ मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, सच कहूं इतनी ठंड मैंने पहल करो, तुझे क्या विजदु में, क्या बोला था तुने मुझे, तुने मुझे ब्लडी ब्लेजर्स बोला था ना, यूजलेश फैलो, अरे यह ठंड है क्या है, तु जानता इसकी कॉस्ट क्या है, 70 रुपीज लीटर, कर दीना सची बात, यह पानी कैसे लीटर है, 70 रुप अब मुझे बता, कौन एची फैलो, कौन एची फैलो, तु या मैं, बोल, बोल, अरे बोला कौन एची फैलो, सर, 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 दोनों लवर से, बात कर रहे हैं, जाने दिजे सर, प्लीज, अरे यह का रिका लवर है, बेचारी रड़की कब दे इंतिजार करके भाइटी कि लवर आएगा और कुछ प्यार की बाते करेगा, लेकिन यह आके सर्दी लग रही है, चदर चाहिए, यह चाहिए, वो चाहिए, क्या यह कोई पुलीस टेशन है, इसलिकर चाहिए, प्लीज, और उबर से हमारे ग्राओं को डिर्टी विलेज भी पर रहे है, जाने यह सर, आप दुनों को देख के लगता की एक में गार माव हो, और इसे देख के लगता की भूनें करदू, मेरा तो सर्बटा जारा है, यह कोई बाव है, प्लीस सर्फीय है, सर्फ मैं लवर्स को आप जयसे होने चाहिए, आपके बोलने पर उसे चोड़ रहा हूँ मैं, सर्, आपस लबर्स के अवार्ड आप दोनों को देता हूं अरे सर आप अवार्ड में भी बोतल ही देंगे अजया सुबर राम वेड़ी नाम का अवार्ड देगा तो सब लोग लेते हैं वा मैं दूंगा तो कोई नहीं लेगा अब बैठो एक सेकेंड सर आप दोनों बेस्ट लवर्स हैं विष्णु उसने ऐसा क्यों बोले क्या वो पिया हुआ था और मैंने उससे बात की इस लीव से ऐसा लगा होगा विश्णु घंप से कॢटार से अधा कशला है वो तो पिया हुआ था तो क्यों नश्यमें हाँ कर रही है पापा क्या है रे मुझे दो मिनट लड़की से बात करना बाग लो जैसी बाते मत कर जब तक रिष्टा न हो जाए कुछ मत बोलना चेकर जी के यहांसे रिष्टा आया है बक्वास मत करना हां मेरा फेस्बूक क्यों नहीं खुल रहा है सिगनल नहीं मिल रहा होगा क्या बोल रहा है आपका बेटा अरे आगए सर नमस्ते वो कुछ नहीं है अमेरिका में पर है ना थोड़ा एडवांस है बोल रहा था लड़की से बात करनी है करने दीजी उसमें क्या बात है अरे आपके यहां से रिष्टा आया है यही बड़ी बात है और ऐसे में कोई करने को मना किया आज कर के लड़के ऐसे हैं अरे सेखर जी की लड़की आए बात करने की कोई जरूद नहीं है समझा अब लेटा तुने देखा इसे शादी की बात करते ही कैसे मंदिर जाने लगी पूजा करने लगी घर पर अब तो खाना भी बनाती है ए एक बात पूछो तुछ से आप पूछो अच्छा बेटा ये बच्पन से ही तेरे साथ बड़ी हुई तुम दुनों साथ में खिलते थे वो तो है साथ में मिलकर पढ़ाई भी करते थे अब ये शादी करके चली जाएगी तो तुझे तकलीफ नहीं होगी मा तकलीफ तो हो रही है पर क्या कर सकता हूँ बच्पन में जब में गिर जाता था तो आप लोग दवा लगाते थे लेकिन अभी आप लोगी चोट पहुँचा कर दवा लगाने की बात कर रहे हूँ मा एक बात बता हूँ मुझे बहुत डर लग रहा है अम्मू कहीं दस दिन में घर वापस ना आजाए एक रिक्विस्ट है मा क्या उससे विदा करते वक्त एक बात समझा देना क्या समझाना है वापस ना आए शादी के बाद भी हम लोग को उसे जहलना पड़े तो ये तो बहुत ही तकलिफ की बात है तू भी ना भाप रे भगवान भी तुझे नहीं सुधार सकते गधा कहीं का बस खाता ही रहता है आज के बात से हमारी दोस्तियों मेरी बेती दोना खत्म हो गए एए उस दिन जिस तरह तु मुझे पर गुस्सा होकर चला गया था उसके बाद तुझसे माफी मांगने के हिम्मत नहीं हो रही है और तुझसे बात करता भी कैसे अभी तक दुख हो रहा है मुझे उस बात का मेरे बेटे ने यू किया उसके लिए माफ कर देना यार उस दिन मेरी बेटी घर छोड़कर चली गई थी इसलिए मैंने ऐसा कहा था आज मेरी बेटी बहुत खुश है इसलिए मैं तुम्हारे पास आकर बैठाओं बदलते वक्त के साथ इंसान भी बदल जाता है उस दिन मुझे इतना गुस्सा आया था कि तेरे बेटे को मार डालू लेकिन अब तेरे बेटे से मिलूँगा तो उससे मा भी मांग लूँगा क्योंकि उसे उस दिन भी पता था और आज भी पता है कि उसने सही किया है एक बाप होने के नाते मैंने सिर्फ अपनी बेटी की शादी के बारे में सोचा लेकिन उसके भविष्य के बारे मैं नहीं सोचा मैं अपनी बेटी के लिए शायद इससे अच्छा रिष्टा नहीं ढून पाता एक बात तो सच है कि दो परिवार के मिलने से संबंध बनते हैं लेकिन दो लोग मिलते हैं तो जिंदिगी बनती है हम लोग सिर्फ संबंध के बारे में बात करते हैं पर जिंदिगी के बारे में भोल जाते हैं एक बात बता तेरा पती अभी भी पीता है क्या तेरे साथ मार पीट करता है क्या अरे पीकर मार पीट क्या उसने तो पीनाई छोड़ दिया अरे वाँ उसने पीना छोड़ दिया है कहीं कोई जादू तो नहीं किया तोने उस पर अरे जादू टोना नहीं एक दिन जब वो मार रहा था ना तो आपके बेटे ने देखा, फिर जो भी किया आपके बेटे ने किया, विश्नु बाबुने उनको दो चाटे लगा है, किकी वो बात नहीं सुन रहे थे न, तो पहले समझाया, फिर विश्नु बाबु को बहुत गुस्सा आ गया, मुझे पहले बहुत दुख हुआ, कि मेरे तो पती को आपके बेटे ने मारा है , लेकिन फिर ना उन्होंने दो बात बोली थी , उसे सुनने के बाध मेरे पती ने तो पीना ही फ़ोड़ दिया , Mozart अभी बहुत अच्छे सर्हात है , आपके बेटे ने तो मेरा संसार बसा दिया अब मैं बहुत खुश हूँ इतना अच्छा काम करने के पास विश्ण बाबुने तो पुण्य कमा लिया लिखिना शिर्वाद के अलावा मैं तो उनको कुछ और दें नहीं सकती ना इतना चाहतियों कि विश्ण बाबु हमेशा खुश रहे हुआ और आप दिंस्पर्टाहद दुर्शब्र कहेंगे लिए माइडियर स्टुडेंट्स कॉलेज हर स्टुडेंट के लिए सुनहरा और उत्तम समय होता है ऐसा पल जो कभी न भूला जा सके बस एकी बात कहूंगा जब आप लोग यहां से पास होके बाहरी दुनिया में कदम र हमें पता है कि अब आप लोग लोट कर वापस नहीं आएंगे हलाकि साथ में रहते हैं तो कभी लड़ते हैं जगरते हैं तब पता नहीं होता कि एक रोज हम लोग बिछड जाएंगे और जब बिछड़ते हैं तो हमें बहुत दुख होता है हमारी दिले इच्छा है कि आप जहां भी रहें खुश रहें और अपनी जिन्दगी को सबारें मेरी देरो शुख कांग नहीं प्रोग्राम में प्रिंस्पल ने अच्छा भाशन दिया यार तहां रहें अच्छी बाते बोलके मुझे भी अच्छा रहा है उसके पास अच्छा मैं जागर से डॉप करके आता है अज आखरी दिन वह शादी करके भी जा रही है अरे यार तो क्या आभी वह तेरी गुलाबी बरी जिन्दगी से अलग नहीं होगी क्या अरे इतने दिनों तक जब इसकी सेवा और गुलामी की है तो आखरी के दो-चार दिनों के लिए मैं अपना नाम क्यों खराब करूं लेकिन उसने कभी भी महमान की तरह नहीं किया मालकी की तरह किया है लेकिन आप पता चलेगा कि कौन रहेगा और कौन जाएगा ठीक अजा उसे छोड़के आजा लेकिन जल्दी आना जल्दी कौदे जाजा यहां जगणा हो रहा है अमू लीचे उतरो तुम यहीं से घर चली जाओ विष्णू जब तक तुम नहीं होगे मैं घर नहीं जाओंगे तू के छोड़ी बच्ची है कल तेरी शादी होगी तो जाना पड़ेगा ना के लिए यहां से घर ने जा सकती है क्या अर्जंट काम है जाना है तो जाने तो यहीं खड़ी दे विष्णू अब क्या है जब तक तुम्हें यहां कि मैं घर नहीं जाओंगे यहीं इंतिजार करूंगे विष्णू क्या हुआ कि किसने मारा हम यहां बैठी हुए थे वो लोग आकर मारने लगे बस कहीं पर सब कर दो उस दें मेरे पापा ने माफी मांगी थी आज मैं माफी मांगता हूं जो हुआ वो सब भुला दो चल सब्सक्राइब आजा तू भी दो-चार हाथ आजमाले फिर सब को हॉस्पिटल साथ ही में भीजेंगे हाँ मां बोलो मां अरे कहां है बेटा अब तक घर क्यों नहीं आया तू लास्टे है ना तो फ्रेंड्स लोगोंने पाटी रखी है उनके साथ ही हूं क्यों रे कल उसकी शादी है उसे दुलहन बनना है तुझे कुछ याद भी रहता है या नहीं और आज तो पाटी कर रहा है हां बस थोड़ी देर में पहुंच रहा हूं मां हाँ ठीक है जल्दिया वरना पापा खुद उसे लेने आ जाएंगे क्या हुआ अभी तक बच्चे घर नहीं आये अरे वह आज लास्टे है ना तो पाटी नहीं वह रास्ती में है आहीं रहे है कि अधिया तो पागल हो गया क्या तुझे घर जाने के लिए बोला था ना नहीं क्यों नहीं यह विदक नहीं कि जब तक तक तुम मुल्ण आओगे में घर नहीं जाओंगे इसे पागल जैसी बाते मत कर कितनी रात हो गई है तेरा यह सब करने का मतलब क्या आखिर चाहती क्या है तुझे देखो ऐसी बाते मत कर एंगे मेरे आखों में आसू आ रहे है बारिश हो रही है इस ते पता नहीं चल रहा है हाँ बारिश हो रही है तो तुम्हें भी कैसा पता चलेगा कि अधिक पॉझे जादी नहीं नहीं गरने का विश्णू पुझे यहां से दूग ले चलो तुम्हें कहा था ना कि हमें चिस चीज में खुशी मिले हमें कहीं करनी चाहिए पीस विश्णू मुझे यहां से ले चलो कहां पर लेकर जाएंगे मैं चला गया तो उन्हें कुछ फर्क नहीं पड़ेगा अगर तू चली गई तो मर जाएंगे वो, तुझे जितना प्यार करता है वो, उसके सामने हमारा प्यार बहुत छोटा है, ये दो दिन जो भी होता है, तू बस चुप चाप रहे हैं, तू मेरी बात मान ले, अच्छा, कहां चले गई थे तुम दोनों, सुबा तुम्हारी शादी है, कुछ याद रहता है या नहीं, जाओ चल्दी से कपड़े बदलो, खाना भी खालो, एई, तुझे अलग से बनूँ क्या, जा कपड़े बदल, हाँ, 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 बोलवाई, हाँ, आ रहा हूं, अरे, ये लीज कब तक मुझे इस तरह बेज़त करता रहेगा, हाँ, कड़ा कहीं का, मेरी किसमर खराब सी, जो तू मेरे घर में पैदा हुआ, अरे, मार, मार के चौन ले लूँगा से नी, नहीं छोड़ूगा तुझे, क्या कर रहे हैं, क्या सर, आप पुलिस टेशन के कंपाउंड में इ मैं इसे यहां लेकर नहीं आया, बलकि मुझे यहां लेकर यह आया है निकमा, इसे मारू, पीटू, काटू, क्या करू, मेरी समझ भी नहीं आ रहा, अरे, डिगरी वाले बच्चे समझ कर बार वाले ने इसे शराब देने से मना किया, तो इसने मेरा आदार काट दिखा नमस्ते, नमस्त कर सर, बैठिये ने, प्लीज, सर यहां पर आपका एक साइन्ट चाहिए, छोड़ी सी फॉर्मेलिटी है, मुझे नहीं पता था कि यह आपका बेटा है, वरना इसे मैं खुद आकर घर छोड़ के जाता, माफ किये जेगा सर, थैंक यू सर, नमस्ते, क्या बात है सर, आज तक आपने इतनी इज़त किसी को नहीं दे, फिर इनको कैसे दे, अरे तुम यहां नहीं आये हो, तुम्हें कुछ पता नहीं है, इस गाउं में इनकी बहुत ज़्यादा इज़त है, हर गाउंवाला इन्हें अच्छी तरीके से जानता है, इन्होंने हर किसी की बहुत मदद की है, कितने सारे काम करवाएं हैं इस गाउं में, तुम्हें पता नहीं, ऐसे इनसान बड़ी मुश्किल से मिलते हैं, नमस्कार साहब, सत्यवती, सत्यवती, क्या हुआ जी? उससे कैदों की दो दिन तक घर में नहीं आएगा, यह क्या कह रहे हैं आप, वो क्यों नहीं आ सकता? जो बोला वो करो यह क्या भाई साहब, घर में शुब काम हो रहा है और आप इसे अंदर नहीं आने दे रहे हैं जब तक वो सामने होगा, मेरे लिए कोई भी शुब काम करना संभब नहीं होगा जिन्दगी में आज तक कभी पुलिस टेशन का मून ही देखा था, पर इसकी वज़े से जाना पड़ा बोल दो इसको, दो दिन तक मेरी नजरों के सामने ना है बताइए तो आखिर हुआ क्या है आखिर प्रॉबलम क्या है, मैं क्यों नहीं आ सकता, बताइए क्यों नहीं आ सकता, मेरा घर नहीं है क्या इसको लाकर आपने घर पर रख दिया, महरामी की तरह बढ़ा किया तब भी मैंने कुछ नहीं बोला, इसकी शादी करवाके, आप मुझे घर से बाहर निकालना चाहरे हैं, आपको शादी करवानिये तो बाहर जाकर करवाये, मैं यही रहूँगा, अपने पिकाजी से कोई इस तरह बात करता है, हड़ा, पीच महाना, क्या, क्यों मैं मानू आप की बाद, बच्पन से यह से हमारे सर पर बठा कर चले गए, और आप लोग वहाँ हनिमून कबल की तरह आराम से अपनी जिंदगी चीव रहे हो, और मैं यहाँ बिल्कुल पागल सा हो गया हूँ, और सब इसको ही सपोर्ट करते हैं, मो बंद रख अपना, एक शब्द और न अरे साथ जी, लड़के वाले आ गए हैं क्या विष्णू, कुछ बात करने के लिए बुलाया था ना, ए, मैं कुछ पूछ रहू, बोलता क्यों नहीं? समझ गया, अब तक तो तूने उसे रूलाया, अब वो जा रही है तो तू रो रहा है हेई, यहाँ बैठकर अके लिए रोने से कुछ नहीं होगा, जिसके लिए अपने आसू बहार आ है ना, उसके सामने जाके बहार क्या रहे, तेरे घर में आज, शादी होने वाली है ना, लेकिन क्या है कि, मंगल सूत्र से शादी नहीं होती, शादी के लिए ना, तुलहन भी मौजूद होनी चाहिए और तुझे बताए कि, इस वक्त तुलहन कहां पर है, एए, क्या बक्वास कर रहा है तू, बक्वास नहीं, टस मिनिट के अंदर अगर तु नारियल की खान पर नहीं आया ना, इसको काटके टुकुडे-टुकुडे कर देंगे तेरी परिस्थिती में समझ गया तेरा दिमाग कुछ और बोल रहा है, और दिल कुछ और बोल रहा है तेरे दिमाग में ये चल रहा है, कि मैं किसी भी तरह जल्दी से इन दोनों की शादी करवा दूँ जो बच्चे बच्चपन से एक साथ रहे, उनके प्यार को समझ कर उन दोनों को एक कर दूँ ये दिल में चल रहा है देख, दिमाग और दिल दोनों पास-पास होते हैं लेकिन एक दूसरे को कभी देख नहीं पाते एक को जो अच्छा लगता है दूसरे को नहीं, लेकिन जो दिल को अच्छा लगे वो काम करने से मन को शांती मिलती है शादी के लिए भी एक गंटा बाकी है, तब तक अच्छे से सोच ले अरे वो बात नहीं है मैं तेरा दर्द समझता हूँ या, लेकिन एक बात याद रखना, जब युद्ध की शुरुवात होती है, तो आर्या पार्म यही फैसला होता है, बीच में कुछ नहीं होता तुम लोगों को मुझसे प्राब्लम है, तो मुझसे लड़ो ना है, लेकिन तुम लोगों को एक बात समझ में नहीं आए, अगर मुझसे इसकी शादी नहीं हो रही है, तो तुम लोगों से ज़्यादा गुसा तो मुझे अपने पापा पर आ रहा है, मारना है तो मुझे मार उसे चुप-चाप छोड़ दो इसने मेरी दबंग गई और तुमने मेरे सिर पर दाग दिया है दोनों को एक साथ ही मारूंगा अरे तुझे बदला लेना है तो एक पैकेट सिर्ट जला कर मेरे सरके बुझा दे मेरी बात मान उसकी एक गंटे में शादी है और मेरे पापा ये सब बरदाश नहीं कर पाएंगे प्लीज विश्णू अब यवी एक बार सोच लो मुझे ये शादी नहीं करनी मैं कितना भी चाहूँ तुम्हारे बिना नहीं रह पाऊंगी अरे भागा लोगा ये क्या तू वहां पुरी फैमिली वेट कर रही है और तू यहां बगवास कर रही है जाओ आपर मेरी बात कोई समश्था ही नहीं वह शादी करूँ इससे तो अच्छा होगा कि मैं आपी जान दे दू सुरीए प्लीज आप मुझे मार दीजी प्लाइए कवाँ हो इस नहीं को हमने को तुझे एक बात समझ में नहीं आती क्या नोरकी क्यों पर आपने में चाहिए हम चलो शादी का टाइम हो रहा है मुझे भी कहीं जाना है नहीं आओंगी विश्णू मुझे इस शादी नहीं करें अरे यह क्या बात हुई मैं इतने पैसे खज करके यहां पर आया हूं और तुम लोग अपना सेट्लमेंट करने में लगए हो तेरी तो खर्ता करके आया इसको यहां लेकर क्यों आया अब बोल इसे कि शादी कर ले या फिर तूरी इसे छोड़कर आएगा बेटा जाओ बेटा माठ डालो माठ डालो बोल रही हो तुम्हें क्या लगता है मैं कोई मड़र हूँ घूनी हूँ ए तुम तुनों को जो करना है जाकर करो शादी करना ही शादी करो में तो मरना है मर जाओ मुझे कुछ नहीं करना जा तुम लोग पैसे भी खर्च होगे सर्विसिंग भी हो ग इन इन गेड़ान. सल्भी फ्लक्षी,ी वोप्ली कर दो? है जा इन इन inici है? यह क्या है? फ्लैक्सी यह क्या है? सेलफी अरे तुझ जो सेलफी में लड़का है वो यहाँ फ्लैक्सी में क्यों नहीं है? वाइ इस कैंड ओडिफरेंट बिट्मीन लव और मारेज्ट? मैं यह मामला सुछुरूं को पूछ रहो? अंदर जाके लड़की के बाप से पूछो ना? तुझे रास्ता तो नहीं बता लेकिन तरीक्या बता दिया मैं तुझे बेट फोर्म रेवाट दूगा अब तुझा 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 बिटा अगर तेरे जते आत्मियों तो गूगल की जरूरती नहीं है अल्डान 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 इस शादी से आपका कोई रिलेशन है क्या? अरे कैसी बात कर रहे हो मेरे घर पर आकर मुझसे पूछ रहे हो कौन हूँ मैं दुले का बाप हो भाई ए मैं इनसे बात करता हूँ तुम शांत रहना मैं समझा देता ठीक है अल्रेडी यह लड़की किसी और से प्यार करती है मैं आपको सबूत दिखाता हूँ यह सेलफी मैंने खुद कीची है और इन्हें बेस्ट लवर का अवार्ड भी दे चुना है यह क्या है आप देख रहे हैं ना दरसल में हुआ यह था फोटो में तो दिख रहा है कि यह दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं अरे बेवड़ा कहीं का इससे लगा कि दिखा देखा तो मैं विश्वास कर लूँगा शेखर जी ने उसे पाला पोसा है यह दोनों बचपन से ही एक साथ बले बढ़े हैं इसलिए प्लोज फोटो खिचवाए हैं वह तो ठीक है लेकिन बचपन से दोनों साथ में रहे हैं इसलिए इतने प्लोज हैं एक बार सोच लिए कैसी बात कर रहे हैं आप आपको पता है यह शेखर जी का रिष्टा है वहां कोई समस्या नहीं हो सकती आप जैसे लोग ऐसे अशक करेंगे तो कैसे चलेगा अमेरिका के कॉलेज में जहां मेरा बेटा पढ़ता था अमेरिका में ऐसा ही होता है तू चिंता मत कर मेरी बात सुन कोशिश करते रहना आप फुल सपोर्ट कर रहे हो ना मैं फुल बोतल पीके शादी जरूर रखूंगा एक बात और बुलो मैं आपको बेस्ट सपोर्टिंग अवार्ड जरूर दूंगा अब देखते रहो क्या करता हूं मुझे छोटी सी इंफॉर्मेशन चाहिए कैसी इंफॉर्मेशन आपका इशादी से कोई संब्ध है क्या आरे क्यू नहीं है लड़की का बाप मैं ही हूं आपके पास दिमाग नहीं है क्या लगता कोमन सेंस भी नहीं है मेरे फोन को देखो सब समझ में आ जाएगा हूं तुम्हारे पास दारू है क्या फूर्म पाता लए चलो मेरे साहिचव हूं अरे वो दोना एक दूसरे को पसंद करते हैं यह बात मुझे नहीं पता अच्छा, वो दोनों एक दूसरे को चाहते हैं, यह तो कब से जाते हैं? अरा, इसमें जानने की क्या बाद है? उन्हें बेस्ट लवर्स का अवाट मैंने दिया है और मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ, इन दोनों को कैसे भी करके मिलाना है, सार चाहिए तो आपको फूल वाटाल दूँगा, सार, आभी पार्टनर सपोर्टिंग रूल का वाट दूँगा इन लवली कपल्स को मिलाना है, सार, यह बहुत अच्छे है, सार, बहुत प्यार करते है गुद्रे को मिल गया तुम्पाल आइडिया सार, यह क्रमाल आइडिया थी आपने यह क्या सर, बेटी की जादी है तो खुश होना चाहिए आपको, ऐसे मूँ लटका के क्यों खड़े है अरे मैं करूँ तो क्या करूँ, मेरी बेटी को वो विष्णू बहुत पसंद है, लेकिन दबाव में मैं उसकी सादी कहीं और कर रहा हूँ अरे तो फिर बेटी जीसे पसंद करती है, उसी से शाद क्या मैंने अपने दोस्त को समझाया, कि आपका बेटा और मेरी बेटी दोनों एक ही साथ पले बड़े और दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, लेकिन पैसों की लालच है मैं जादा दहस नहीं दे सकता ना इसलिए उसने कहा कि वह ऐसी जगह शादी करेगा जाहां से उसे जादा दहस मिलेगा इसलिए उसने रिष्टा ढूंडा यह जानते वेभी कि मेरी बेटी उसके बेटे से कितना प्यार करती है ना कुछ भी नहीं कर बारा सुनिये क्या हुआ वह वेदा कहीं नजर नहीं आ रही है मतलब अरे वह आपके बेटे के साथ भाग गई अरे तु कैसे बात कर रहा है शेखर जी की लड़की है आप चुप रही है आप और आपके शेखर इनका बेटा उस लड़की से प्यार करता है उससे शादी करेंगे तो दहस नहीं मिलेगा इसलिए इन्हों ने हमें बेवकूप बनाया तो आगया बेटा अखिर हुआ क्या था इसे कहां लेकर चला गया था तू आंटी इतना इमोशन क्रियेट करने की जरूरत नहीं यह जिससे प्यार करती है उसे मंदप में लेकर आई है और आप ऐसे नाटक कर रही है जैसे आपको कुछ पता ही नहीं और इन्होंने सब जानते हुए हमें बेवकूप बना दिया और आप दिन रास शेखर जी का नाम लेते हैं यह है वो बड़े आद्मी अरे नहीं देखो बेटा चारा इज़त से बात करें अरे मैं तुझे क्या इससे तू हूँ अगर भाग कर जाना होता तो जब अम्मू ने बोला था तब ही इसे भागा कर ले जा सकता था लेकिन मेरी उज़त के लिए इसने अम्मू को नहीं कितना डाटा और इस बात के लिए से समझाया भी कितना जानती हो अगर इसे लेकर जाना होता तो तूने जब चाटा मारा था तभी अम्मू को साथ में लेकर घर से जा सकता था ना अगर भागना होता तुम मेरे दोस्त को इस तरह ढखेंता नहीं वो अरे मेरी इज़त रखने के लिए शादी करवाना चाहरा है और मैं अपनी इज़त रखने के लिए ही ये शादी करवा रहा हूँ ये मेरी गल्ती है बड़पन वो नहीं है जो मेरे सफेद कपड़े दिखकर लोग मुझे इज़त दे इसकी तरह बड़ा दिल होना चाहिए क्यों बेटा इतना कुछ होने के बाद भी तोने मुझे कुछ क्यों नहीं बताया क्यों एक बात तो मेरी समझ में आगे कि आप लोग मेरी शादी इससे करवा देंगे अगर आप लोगों का फेमिली ड्रामा हो गया हो तो पूरी फेमिली के साथ एक सेल्फी ले लूँ गया है कि आखर में हम जिस कॉलेज में पढ़े थे वहीं जॉब लग गई लेकिन मेरी नहीं गुद मार्निंग सार आ गुद मार्निंग बेटा क्यों रहे जब मैं बोल रहा था तो अच्छे से पढ़ाई कर लेता तो आज कॉलेज में नौकरी कर रहा होता ना सार क्या बात है चप में 10,000,000 लुपे का मनाफ़ा हुआ है और आठ लग उन्होंने आपको देने के लिए गाया है निचे न परपा क्यों सामाच जी क्या बात है बहुत हैपी लग रहा हो क्यों नहीं सासूर जी करके अच्छा खासा माल कमाया है आपके साथ पैग पैग मार रहा हूं और खाने विश्व विजेता सिकंदर भी इस तरह कभी खुश्छ नहीं रहा होगा तो चल, उठाए ग्लास